नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे हिंदी विषय में पगड़ी पाठ के संबंध में। पगड़ी जो होता है, पग जो होता है, आपने देखा होगा और इसी के संबंध में एक चैप्टर है पगड़ी, जिसमें बहुत ही रोचक तरीके से पगड़ी के बारे में बताया गया है, जिसे देखेंगे अभी। तो आइए देखते हैं इसमें पूरा रचना क्या है। और अब हम इस पाठ को देखेंगे कि साइन लैंग्वेज में किस प्रकार से इसका प्रयोग किया जाएगा। तो सबसे पहले सुनते हैं रचना, रचना क्या है, उसके बाद हम देखेंगे कि साइन लैंग्वेज में इसे किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाएगा, क्योंकि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत सभी को समान शिक्षा का अधिकार है और जो बच्चे बोल या सुन नहीं सकते उनके लिए बहुत आवश्यक है कि जो साइन लैंग्वेज है, अर्थात प्रतीकात्मक जो चिन्ह होता है, सांकेतिक भाषा जो होती है, उसमें इसको पूरा करके दिखाया गया है।
मैली पगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी, रह गया मैल फट गई पगड़ी। हट्टी कट्टी मोटी तगड़ी, मलकिन झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी, तर गया मैल और तर गई पगड़ी। मैली पगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी, रह गया मैल फट गई पगड़ी। हट्टी कट्टी मोटी तगड़ी, मलकिन झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी इतनी झगड़ी, तर गया मैल और तर गई पगड़ी।
इस पाठ में कुछ चीज़ें जो इससे संबंधित है तो पहली चीज़ है जो है पगड़ी। पगड़ी जो होती है सर पे जो लगाई जाती है, पग आप देख सकते हैं कि पगड़ी किस प्रकार से होती है। तो पगड़ी जो है उसको सांकेतिक भाषा में किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है वो आप देख सकते हैं। एक शब्द का प्रयोग इस पाठ में किया गया है, मैली अर्थात dirty, D I R T Y, मैली। तो मैली के लिए जो संकेतात्मक चिन्ह होता है, प्रतीक होता है, सांकेतिक भाषा जो होती है वो इस प्रकार। दैनिक क्रियाकलाप के अंतर्गत बच्चों को पढ़ने की आवश्यकता होती है, तो पढ़ने के लिए जो संख्यात्मक भाषा होती है, सांकेतिक भाषा जो होती है वो इस प्रकार की होती है। दैनिक क्रियाकलाप होता है जिसमें हम कपड़े धोते हैं, बर्तन धोते हैं और भी बहुत सारी चीजें धोते हैं, तो उसको धोने के लिए सांकेतिक भाषा का प्रयोग इस प्रकार से किया जाता है, जिसका प्रतीकात्मक चिन्ह होता है। किसी भी पुस्तक कॉपी पर लिखने के लिए प्रतीकात्मक चिन्ह अर्थात सांकेतिक भाषा जो होती है आइएसएल, भारतीय सांकेतिक भाषा जो होती है इंडियन साइन लैंग्वेज आईएसएल, उसके लिए लिखना के लिए इस प्रकार से प्रयोग करते हैं। झगड़ने के लिए दैनिक क्रियाकलाप के अंतर्गत जो प्रतीकात्मक चिन्ह होता है, सांकेतिक भाषा इस प्रकार की होती है। किसी भी चीज को देखने के लिए देखना जो शब्द होता है वॉचिंग, उसके लिए सांकेतिक भाषा इस प्रकार की होती है।
किसी को बुलाने के लिए सांकेतिक भाषा आईएसएल में जो प्रयोग किया जाता है वो इस प्रकार का होता है, जिसे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इशारा किया जाता है बुलाने। तो पगड़ी पाठ में आज के लिए इतना ही साथियों। आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, साथ ही कमेंट में ज़रूर बताइए कि, कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और भी हमारे बहुत सारे वीडियो हमारे इस चैनल पे हैं जिन्हें ज़रूर देखिए और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिए। बहुत सारे वीडियो हैं जो आपके अवश्य काम आएंगे। तो साथियों आपसे अनुरोध है कि ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे साथ जुड़िए और आपके साथी और मित्र जो ज्ञान अर्जन करना चाहते हैं उन्हें भी इसका लिंक अवश्य प्रदान करिए। सब्सक्राइब करने के लिए आप इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं, आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल पर जुड़ने के लिए आपको कोई शुल्क नहीं देना है और आसानी से आप कहीं पर भी किसी भी समय हमारे वीडियो देख सकते हैं। कुल 3000 से भी अधिक वीडियो हैं जो विभिन्न प्रकार के टॉपिक्स के हैं, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और भी बहुत सारे हैं जिसे आप देख सकते हैं और इनका लाभ उठा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।